हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Cetrizine Syrup की। Cetrizine Syrup का उपयोग कब किया जाता है, डॉक्टर कब प्रिस्क्राइब करते हैं, इसके क्या Dose दिए जाते हैं, Cetrizine Syrup किस तरह से काम करता है, कब हमें इसका उपयोग नहीं करना है और विशेष सावधानियां देखेंगे। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मैं हूं आपकी फार्मासिस्ट Raginee Cholkar. चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, बात अगर करें Cetrizine Syrup के उपयोग की, तो इस सिरप का उपयोग एलर्जी जैसे लक्षण को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। एलर्जी जैसे लक्षण जैसे एलर्जिक रेनिटीज़ है, हाइप्स के लक्षण है, बच्चों में नाक का बहना है, खराश होना है, स्किन पर चकत्ते होना या दाने उठ जाना, किसी कीड़े का काट लेना जिस वजह से रेडनेस हो गई है, बच्चों में कफ होना सामान्य सर्दी जुकाम के लक्षण है, पित्त का बढ़ जाना है, खुजली है, तो इन सभी लक्षणों को ट्रीट करने के लिए Cetrizine Syrup को प्रिस्क्राइब किया जाता है। बात करेंगे Cetrizine Syrup के Dose की, तो फिर दो साल से छः साल के बच्चों में इसका सामान्य Dose है ढाई एम एल दिन में एक बार दिया जाता है। ज़रूरत पड़ने पर बच्चों की कंडीशन के अकॉर्डिंग दिन में दो बार भी इसे दिया जा सकता है। छः साल से बारह साल के बच्चों में पाँच से लेकर दस एम एल दिन में एक बार इस सिरप को प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये बच्चों की कंडीशन पर डिपेंड करता है। अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब है तो उस कंडीशन में बच्चे को मैक्सिमम Dose टेन एम एल दिया जा सकता है। यहाँ एक सामान्य जानकारी दी जा रही है Dose की। आपके डॉक्टर ने जिस तरह से आपको Dose प्रिस्क्राइब की है आपको उतना ही Dose देना है। सिरप के कुछ Brand name अवेलेबल हैं, जैसे Zyrtec है, Cetori है, Triz है, Cetrizine है। कई Brand name एरिया और डॉक्टर पर डिपेंड करते हैं। कई अलग अलग Brand name से मिल सकती है। आपके एरिया में जिस Brand name से मिलता है आप उसे खरीद सकते हैं। सिरप में हमेशा जो मेन ड्रग कंटेंट है या जो सॉल्ट का नाम है Cetrizine Syrup ही लिखा होता है। ये अपने कंपनी के अकॉर्डिंग अलग अलग नामों से मिल सकती है। अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो बच्चों में कभी-कभी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट सामने आते हैं, जैसे बहुत अधिक नींद आना, दस्त लगना, चक्कर आना, पेट दर्द होना, नोजिया वोमिटिंग के लक्षण सामने आना और बच्चे में थकान का महसूस होना। अब कुछ विशेष सावधानियां हैं जो बच्चों को दिए जाने पर आपको उनका विशेष ध्यान रखना चाहिए। छः साल से कम उम्र के बच्चों में Cetrizine Syrup बगैर डॉक्टर की सलाह से आपको नहीं देना है। Cetrizine Syrup दो साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं दिया जाता। Cetrizine Syrup को लेने के पंद्रह से बीस मिनट बाद ही अपना असर शुरू कर देता है और इसका जो असर है चौबीस घंटों तक बना रहता है। एक ही Dose इसका दिन भर के लिए पर्याप्त होता है।
सिरप को दिए जाने के बाद आपको बच्चे का विशेष ध्यान रखना है। अगर गार्डन में खेलने जा रहे हैं या किसी व्हीकल पर आप उसे बिठाते हैं, बाइक पर बिठा रहे हैं, तो उसका विशेष ध्यान रखें, क्योंकि इस सिरप को लेने के बाद बच्चे को चक्कर आ सकते हैं और वो गिर भी सकता है। बात करेंगे Cetrizine Syrup किस तरह से काम करता है। तो फ्रेंड्स, ये जो Cetrizine Syrup है हिस्टामाइन नामक केमिकल को रिलीज होने से ब्लॉक कर देता है, जिससे कि एलर्जी जैसे लक्षणों से बचा जा सकता है। वीडियो के अंत में बात करेंगे Cetrizine Syrup के Contraindication की, यानी इस सिरप को हमें बच्चों को कब कब नहीं देना चाहिए। तो अगर आपके बच्चे को लीवर से जुड़ा कोई भी इन्फेक्शन है वर्तमान में, या किडनी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, या किडनी से रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन है, तो ये सारी कंडीशन अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं ताकि वे आपके बच्चे को कोई और सिरप प्रिस्क्राइब कर सके। आशा करती हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिली होगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। सामान्य सर्दी जुकाम के लक्षण को ट्रीट करने की दवाइयों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा आप आई बटन में भी ये videos देख सकते हैं। मेरे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। ईश्वर से प्रार्थना है आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में अगले किसी टॉपिक के साथ।